Hi friends and my dear student, welcome to the another video of daily englishvocabulary. Friends, आज इस वीडियो में हम जानेंगे different types of phobias. Phobia जिसके मायने होते हैं डर।
और ये शब्द फोबिया ग्रीक के एक लेटर फोबोस से लिया गया है, जिसका मतलब होता है डर। दोस्तों, हर इंसान अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी चीज़ से डरता ज़रूर है। दोस्तों, फोबिया और डर दोनों में काफ़ी अंतर है। डर एक इमोशनल रिस्पॉन्स है जो किसी से डांटने या धमकी के कारण भी हो सकता है। ये काफ़ी कॉमन है, लेकिन फोबिया डर का एक खतरनाक लेवल है। फोबिया में डर इतना ज़्यादा होता है कि इसको ख़त्म करने के लिए इंसान अपनी जान भी ले सकता है। फोबिया को सिर्फ एक डर के रूप में समझते हैं, लेकिन दोस्तों फोबिया डर से कई गुना ज़्यादा शक्तिशाली होता है। इंसान का डर फोबिया में बदल जाए तो वो सोते हुए भी उसका पीछा नहीं छोड़ता। फोबिया एक मेंटल और साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसमें इंसान को किसी खास चीज़, हालात, काम या जगह से बहुत ज़्यादा डर लगता है। ये डर कभी-कभी इतना ख़तरनाक हो जाता है कि इंसान अपना कंट्रोल खो सकता है। आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही फोबियास के बारे में जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Before I start the video, please subscribe to my channel so that I can make more videos for you. आप में से ऐसे बहुत से लोग होंगे जिन्हें मकड़ी से डर लगता होगा और मकड़ी के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं एरेक्नोफोबिया। और अगर आपको मकड़ी से डर लगता है और आपको ये कहना है कि मुझे मकड़ी से डर लगता है, तो आप कह सकते हैं आई एम एरेक्नोफोबियाक। बहुत से लोगों को ऊंचाई से डर लगता है या ऊंची जगह पे जाकर नीचे देखने से बहुत ज़्यादा डर लगता है। ऊंचाई के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं एक्रोफोबिया। और अगर आपको ऊंचाई से डर लगता है तो आप कह सकते हैं आई एम एक्रोफोबियाक। हमारा अगला डर है सांपों का डर। जी हाँ, सांपों को देखकर लगभग हर कोई डरता है और सांपों के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं ओफिडियोफोबिया। अगला डर है कुत्तों का डर। कुत्तों का डर भी एक कॉमन डर है, लगभग हर कोई कुत्तों से डरता है और कुत्तों के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं साइनोफोबिया। बिल्ली का डर। बिल्ली का डर ज़्यादातर लोगों को नहीं होता, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो बिल्ली से डरते हैं और बिल्ली के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं एल्यूरोफोबिया। भूतों का डर। ज़्यादातर बच्चे भूतों से बहुत ज़्यादा डरते हैं, भूतों के नाम से डरते हैं और भूतों के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं फास्मोफोबिया। फ्रेंड्स, मोबाइल फ़ोन हमारी आज की ज़िंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुका है। कुछ लोग बिना मोबाइल फ़ोन के बिल्कुल नहीं रह सकते, वो अपने मोबाइल फ़ोन से बहुत मोहब्बत करते हैं। मानो आज के इंसान की ज़िंदगी मोबाइल फ़ोन से बन सी गई है, इसलिए उन्हें हमेशा एक डर लगा रहता है कि कहीं उनका फ़ोन गुम ना जाए या खो ना जाए। फ़ोन खो जाने के इस डर को कहते हैं नोमोफोबिया।
कुछ लोग आग से बहुत ज़्यादा डरते हैं, आग देखते ही उन्हें घबराहट होती है और आग के इस डर को कहते हैं पायरोफोबिया, फियर ऑफ फायर। बिजली के कड़कने का डर, बिजली के कड़कने से अक्सर लोग घबरा जाते हैं। ज़्यादातर ये डर बच्चों में पाया जाता है और बिजली कड़कने के इस डर को कहते हैं अंग्रेजी में एस्ट्राफोबिया। अंधेरे का डर, कुछ लोग अंधेरे में जाने से घबराते हैं या अंधेरे में पहुंचते हैं उन्हें घबराहट होने लगती है, खासकर बच्चे, और अंधेरे के इस डर को कहते हैं nyctophobia, the fear of darkness और नाइट। कुछ लोग भीड़ में जाने से बहुत कतराते हैं या भीड़ में जाते ही उन्हें घबराहट होने लगती है, डर लगने लगता है और भीड़ के इस डर को कहते हैं demophobia, the fear of crowds. कुछ लोग अकेले रहने में बहुत ज़्यादा डरते हैं या अकेले में उन्हें घबराहट होती है और अकेलेपन के इस डर को अंग्रेजी में कहते हैं मोनोफोबिया। परिंदों का डर, ये डर ज़्यादातर लोगों में नहीं पाया जाता, लेकिन परिंदों के इस डर को कहते हैं ऑर्निथोफोबिया। पानी का डर, बहुत सारे लोग होते हैं जो नदी तालाब के किनारे जाने से घबराते हैं, उन्हें पानी से बहुत ज़्यादा डर लगता है और पानी के इस डर को कहते हैं एक्वाफोबिया, इसे आप हाइड्रोफोबिया भी कह सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जिन्हें खून देखते ही चक्कर आता है या खून देखकर बहुत घबराहट होती है या डर लगता है, खून के इस डर को कहते हैं हेमोफोबिया। ज़्यादातर बच्चों को इंजेक्शन लगवाने से या सुई लगवाने से बहुत ज़्यादा डर लगता है और सुई लगवाने के इस डर को कहते हैं ट्राइपैनोफोबिया। अक्सर लोग छिपकली या गिरगिट से बहुत ज़्यादा डरते हैं और छिपकली या गिरगिट के इस डर को कहते हैं हर्पेटोफोबिया। जानवरों का डर या किसी भी तरह के जानवरों का डर जो होता है उसे कहते हैं अंग्रेजी में जूफोबिया। कुछ लोग डॉक्टर के नाम से घबराते हैं या डॉक्टर के पास जाने से बहुत ज़्यादा डरते हैं और डॉक्टरों के इस डर को कहते हैं लेट्रोफोबिया। अगर आपको दांतों के डॉक्टर से डर लगता है तो दांतों के डॉक्टर के इस डर को कहते हैं अंग्रेजी में डेंटोफोबिया, यानी कि दांत के डॉक्टरों का डर। बहुत से लोग या स्टूडेंट्स किसी के सामने आकर या स्टेज पर आकर कुछ कहने से बहुत ज़्यादा घबराते हैं, उन्हें डर लगता है स्टेज पर आकर कुछ भी कहने से, और स्टेज पर आकर कुछ भी कहने के इस डर को कहते हैं glossophobia, the fear of public speaking. Friends, if you like the video please subscribe to my channel and share the video. Thank you for watching.